सबी बाई बैनों और दोस्तों नमस्कार दोस्तों आज का जो वीडियो है आज का जो मेन मुद्धर हैगा वो ये है कि आखिर गोर्मेंट CET का रिजल्ट क्यों नहीं निकाल रही दोस्तों एक बात बताओ वहीं CET का अगर रिजल्ट आ जाएगा तो हर्याना पुलिस की जुआइनिंग नहीं करवानी पड़ जाएगी बात समझ रहे है हर्याना पुलिस की जुआइनिंग ये अपने हिसाब से करवाएंगे समझ रही हो ना अब आप लोग कहोगे सर जी हर् रखती है क्या relation इन दोनों का बहुत जादा relation दोस्तों बात को समझने कोशिस करना relation यह है कि CET में जो formula लगाय गया है एक भी percentile normalization ठीक है x y z percentile वो मैथटड वो सेम फॉर्मूला हर्याना पुलिस 66-600 कंडिडेट के जो भरती अभी पूरी नहीं हुई है उसमें लगाया गया है और उसका फॉर्मूला और यह फॉर्मूला के अकॉर्डिंग अगर यह CT रिजल्ट निकाल दिया जाएगा तो हर्याना पुलिस के सारे स्टूडेंट्स क्या वोलेंगे कि सार हमारे भरती में कोई प्रॉबलम ही नहीं थी वह फॉर्मूला में कोई प्रॉबलम ही नहीं है तो इतने दिन तक क्यो लटकाया यह बात बिलकुर सच है की फॉर्मले में कोई प्रॉबल्म नहीं है लेकिन एक भानना तो हो गया न तो एक मेन वजह दोस्तों ये है कि CEAT का रिजल्ट नहीं निकाला जा रहा जब तक ये रस्ता किलिर नहीं हो जाएगा जब तक ये रस्ता छाफ नहीं हो जाएगा कि कब इन लोगों की जोइनिंग होगी तब तक CET का रिजल्ट नहीं निकाला जाएगा जब ये लोग ये बिलकुल डिसाइड कर लेंगे कि अब इस तारीक को इनकी जोइनिंग करवानी है तब जाके ही रिजल्ट निकाला जाएगा अधरवाइज पहले रिजल्ट निकाल दिया और जवाइनिंग का कुछ भी सोचा नहीं है तो बहुत भारी प्रोबलम हो जाएगी तो में पॉइंट क्या था दोस्तों समझ गए होगे आप CET का रिजल्ट नहीं निकालने का में पॉइंट के वली यही है यह के नमबर नहीं जोड़े गए सोचियो एकनोमिक के नमबर नहीं दोड़े गए यह ऐसा कुछ नहीं है ठीक है एक्स्ट्र मार्श नहीं जोड़े गए बाई के वलर को लेएगी पॉइंट है माँ आपको बता दूँ कि क्यूंकि सेम फोर्मूला हरियाना पुलिस में लगा हुआ है और हरियाना पुलिस की जौइनिंग जब तक नहीं होगी तब तक इसका रिजल्ट नहीं निकाला झाएगा या फिर ये जिवाइनिंग बिना किये अगर रिजल्ट निकाल रहे हैं पक्कट डिसाइड हो जाएगा कि हरेना प्लिश की जॉइनिंग इस तारीक को करवानी है ताक कि बच्चे प्रोवलम ने करें ठीक है वरना मुझे आप एक बात बताओ अभी हाली में जो खदरी साहब चेर्मेन जो अचसी के हैं उनका अभी इंट्रुव हुआ था उस इंट् जूट तो है किलिर दिख रहा है हां तो क्यों बोला वह आज आपको पता लग गया होगा क्या पॉइंट था क्या नहीं था वह आपको पता लग गया वरना इतने बड़े-बड़े अधिकारी जूट कैसे बोल सकते हैं एक तरफ कह रहें कि 30 दिसंबर से पहले-पहले रिज वोधर हमारे माननीय मुख्य मंत्री जी महुदे आपसरी ने कहा था अभी हाली केंटर में छे जन्वरी की बात कर रहा हूं छे जन्वरी में आप बोल रहे हो कि एक लाख हरियाना में जोब का पिटारा खुलेगा उसका बटन दबाया जाएगा माननीय परदानमंत्री दव बटन दबाए जाएगा एक लाक भरतियों का हर्याना में पिटारा खुलेगा मुझे एक बात बता दो पहले वाली भरति कौन सी पूरी हुई है मुझे के लिए किलियर करवा दो पहले की कोई एक भरति बता दो कि इस गौर्मेंट ने ये जो आइनिंग करवाई एक नया पच प्रकार के रहते हैं तो तो पहले ताबर तोड़ मेहनत करो लाइब्रेरी में बैठो रात दिन जगो मेनत करो और फिर कोई पेपर दो और उस पेपर भी आसान नहीं होता है बहुत मुश्किल पेपर होता है जो हर्याना पुलिश का ही एक्जामपल tenga मुश्किल पेपर था उस पेपर को क्लियर करो और क्लियर करने के बाद में फिर रिजल्ट के लिए धरने पर बैठो ऐसे रिजल्ट ने देने वाले काफी दिनों तक धरने पर बैठो मैं मैं बिलकुल लाई एक्जामपल दे रहा हूं अगर आपको मेरी बात जूट लग रही है तो आप पिछे का पेज निकाल के देख लो पिछे की वीडिय था फार्मुला तो स्टूड़ेंट ने जगndर लगाया नहीं गौर्मेंट निस फोर्मुला लगाए था तो पिए यह पहले प्रोग करके लगाती ना आती है बच्चों को बस यह बोल दो रिजल्ट में पास हो गए लेकिन ज्वाइनिंग मत दो ठीक है यह तो ना यह तो बिल्कुल यू लगा लो जुटे लोली पॉप दे रहे हैं बच्चों की जवानी खराब हो रही है बच्चों की जो उमर है वो निकली जा रही है ऐसे क्या है बैलेंस रह सकते हैं आदे से जादा बच्चे पागल हो रहे हैं मैं बिलकुल मैं मैं बिलकुल प्रैक्टिकली जानता हूं बच्चों को उनके मोबाइल नेमर मेरे पास उनके गाउं मेरे याद है आदे जादा बच्चे पागल हो गए इस जोब की वज़े से के उल बच्चे लगते तो उनके इतनी गुंजाइस थी कि अगर नहीं भी लगते तो अपना वो फिर से कोई न कोई कारोबार कर लेते लेकिन भाई ये बच्चे गरीब बच्चे थे पढ़ लिखके पढ़ाई के बल पर ये बच्चे लगे थे जो और अब इनकी जुएनिंग निक क्या है भगवान जाने ठीक है सबसे एक पॉइंट एक में और बता दूं मैं गोवर्मेंट ने जब सोच रखाना उस दिन जुएनिंग होगी ये बात सही है लेकिन मैं आप लोगों से प्यारे भाई भाई भेने जो वहां पर बैठे वे हैं पंचकुला धरने पर उन से भी ही जह लोगे तो किस नाम का धरना है बाई बैठे रहो जरूर आपको सेक्सस मिलेगी अब दोस्तों एक बात बताओ सरकार का एक तरफ एक नारा है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कहां तक सच है ये मुझे तो नहीं लगता मुझे तो ये नारा पता नहीं क्यों ऐसे दिखने लगा कि बेटी को पढ़ाओ और नौकरी के लिए जो दिलाने के लिए रोडो पर धक्के खिलाओ ठीक है और ये बिल्कुल सच हो रहा है हर्याना पुलिस की जो बेहने हैं जो सेलेक्टिड बेहने हैं आज पंचकुला के झितूर्ती सर्दी में पंचकुला के है गार ऑप क्या ऐसे बच्चों को न्याय नहीं मिलना चाहिए जिस भरती में को धनली ये दानली अगर होगी तो गवर्मेंट की बीस्टी सिधी से बात है धनली ज्याया नहीं यह पिर किस नाम का क्या डगोसला रह गया फिर उदर कह रहे है कि कोट के अंदर बाई जब जैसरी ठाकुर जी अपनी जज़ थी उस टाइम ये बात के लिए रोगी थी जज्मेंट डेट है और जज्मेंट डेट का मतलब यह होता है कि बस अब सारी सारी सुनवाई हो गई है अब क्योल फैसला देना है वो फैसला कहां गया अब उसके बाद तो क्या है अपने दिपक मिसरा जी थे पहले बार जज़ कि क्या थे उन्होंने भी ये कहा कि हम सुनवाई करेंगे उनका नमबरी नहीं आया अब नए जज़ आ गए बिलकुल समझ से बार और रखा क्या करेंगे क्या ने करेंगे अब कहरें सिक्स फैब की हीरिंग है तो अरली हीरिंग लगवाई थे उसका क्या हुआ कुछ नहीं हुआ तो मैं ये कहना चाहूँगा गोर्मेंट से और सभी भाई बहनों से भी बोलना चाहूँगा और जो समाज से भी जो जुड़े वे उन से भी बोलना चाहूँगा कि भी बात को आगे तक बढ़ाओ और इन बच्चों की ज़एनिंग करवाओ दोस्तों अगर एक आकड़े का अनुसार में बात करूँ तो हर्याना पुलिस की जोईनिंग मान लीजी आप वैसे तो बहुत पहले होनी थी मैं जून की बात कर लेता हूँ हर्याना पुलिस की जोईनिंग जून में हो जानी चाहिए थी ठीक है जून में अगर होगी तो देखी जून से लेकि आज तक लग बग 9 महीने हो गए क्योंकि फैब तक जोईनिंग का भी चांस नहीं है फैब के मीड में करे फर्स्ट में करे मतलि एकस्पेक्टेशन कर सकता हूँ ठीक है तो फैब में अगर सी लाक रुपे सरकार ने बचा लिए बीस करोड उनास सी लाक रुपे तो काई को जोईनिंग करवाएंगे सीटे रिजल्ट क्यों निकाला जा रहा पता लग गया जोईनिंग जल्दी क्यों नहीं हो रही दो मुद्दें बाई क्लिर दिखाई दे रहे औरना भरतिय में प्रवलम है नहीं है यार खुछ चेर्मेंस थाब बिल्कुल आए है लाई वाके इंटरु कुल आन एको कहते को problem नहीं है उदर खटर साब कह रहे हैं इंट्रू में कि court में बरती गई है तो ऐसे काम क्यों करते हो कि court में बरती जाए फिर कह रहे हैं कि formula में समझाना है formula तो formula समझाने को student तो जहाने सकता हमारे पास इतनी capacity है हमारे पास power है ठीक है कि हम court में जाके एक आम बच्चा समझा देगा उसके लिए तो कोट के लिए गौर्वर्मेंट की तरफ से अचसी की तरफ से ही सारी रिपलाई दिये जाएंगे और हमने इमन हमने बच्चों ने यू लगा लो प्राइवेट सीनिर एड़ोकेट भी किया है अपने पैसो से तक कि इस बात को के है अच्छे तरफ से किलियर करवाय जाए लेकिन प्राइवेट एड़ोकेट का सीनिर एड़ोकेट का नमबर ही नहीं आता है हीरी नहीं होती है तो बच्चे बहुत ज़्यादा दुखी हो रखे हैं सबरकाप जो यो लगा लो पेसेंस हो बिलकूल टूट चुका है तो दोस्तो लास्ट में यहीं बोलना चाहोंगा कि सरकार की मनसा बिलकूल बिगड़ चुकी है आप देख सकते हो कि इतनी महेंगे महेंगे इस महांगा एक जमान नहीं अब इतनी महेंगे महांगे पहले वाली पूरी नहीं का निकालोगे ऐसे टीचर लाइन में ने टीचिंग लाइन के अंदर भी कोई बी अब तक टीज़ीटी वाले उगे सड़ते जा रहे हैं पीज़ीटी के हैं उनका फोर्मूला पता नहीं क्या सिस्टम बना दिया ठीक है एक नए नए सिस्टम मुक्के मुसीबतों कर सामना करो और बिल्कुल प्रोटेस्ट करो क्योंकि आपका जो प्रोटेस्ट है बिल्कुल सांतिपूर्ण और अनुसासन सहीत हो रहा है तो इसमें कोई प्रोलम भी नहीं है आप लोग वहां पर बैठे रो उठना मत और रही बात सीटी का रिजल्ट नहीं आने का किवल एक ही कान है क्योंकि फॉर्मूला है वो सेम फॉर्मूला है हर्याना पुलिस में जो लगाया गया है वही फॉर्मूला क्या है सीटी में लगाया गया है अगर सीटी का रिजल्ट निकाल दिया गया तो हर्याना पुलिस की जॉइनिंग भी करवानी ठीक है दोस्तों नमस्कार जए हिंद जए भार